मैं यहां कि सरकार से और परसासन से ये कहना चाहता हूँ ये कहने के लिए आया हूँ कि हम लोग सविधान फिरिये लोग हैं सविधानिक लोग हैं हम चाहते कि सविधान के अंतरगत एक आम आदमी को नियाय मिले लेकिन अगर नियाय नहीं मिलेगा तो फिर उससे बड़ा हमा कि खिलाब करो यह नहीं होगी मैं यहीं रहूँगा अब आपको डरने की जुरत नहीं है माता है वैने सब सुन लें अपना जिस तरह से आप जीवन वैतीत कर रहे हो करो जै सविधान साथियो आपका भाई और पुरी टीम के साथ में हमारे सभी सम्मानित लोग आज जिला जिन्द में और जिन्द के जो खापड और चातर गाउं हैं जिसमें हमारे चमार भाईयों का समाजिक भाईसकार किया हुआ है आज आपका भाई पुरी टीम के साथ में मैं चातर गाउं में उपस्तित हूँ और जिस परकार से काफी दिनों से हमारे लोग का समाजिक भाईसकार किया हुआ है सबसे पहले मैं थोड़ा आपको जानकरी दे देता हूँ इस गाउं के घटना की कि हमारे लोग को हमारा एक एक यूवक वो कबड़ी खेलने के लिए जा रहा था देखने के लिए उसको रास्ते में रोक कर पीटा जाता है यति वो व्यक्ति अफैर कराता है तो उसको धमकी दियाती है फैर वापस लेने की मुगदमा वापस लेने की और अगर हमारा व्यक्ति मान सम्मान के लिए नियाए चाता है वो चाता है कि मुझे नियाए मिले मुझे बेवज़े पीटा गया लेकिन यहां के कुछ लोगों ने मुगदमा वापस नय लेने के क सभी appetite के लिए जा रहे हैं उने Unfortunately Baptist को सर्कार ने और यहां के पक्रशासन लेकिन मैं सभिधान लेकर गाव में पहुंचा, मैंने कहा कि सभिधान से उपर कुछ नहीं हो सकता और हम देखेंगे की Peachawальный Leander को है इहांद खक दंगई लोगों कर दिया हो कि हमारे लोगों से मेरे परिवारों से मुझे कॉन रोकसकता है मिलने के लिए और मैं यहांपर पहुंच गया हूँ और हमारे जितने भी यहांकी गाउं के लोग इहां पर उपस्तित एं और मैं यह कहना चाहता कि यदि हमाई लोग को समाजिक वहिसकार करने वालोपर अकारवाई नहीं हुई और हमाई लोग नहीं मिला मैं यहां की सरकारच्च और परसासन से यह कहने के लिए आहा हूं कि हम लोग सविधान फिरिय लोग समिदानिक लोग हैं हम चाहते की सविधान की इंतरगत एक आम आदमी को न्याए मिले लेकिन आगर न्याए नही算 मिलेगा तो फिर उस्सें बड़ा हमारे पास आंदोलन हैं हम आंदोलन करेंगे और हर्यानग को बंद करना पड़ा तो बंद किया जाएगा मैं रूब-रू करा जरो लटे से बी पर यहीं को πिर फीन जोआर जोटें परकी आरी होगता शोड़त्स इसका करते तो अरोटरा शना कर टे करें ाइश को कनुओग meadra? इना कुछ़ आ पर फूगत अर बयर खाभने हैं थोड़ा data तो उसने जब आफैर कराई तो मुकदम बापस लेने की धमकी दी उन्होंने, क्या कहते हैं गाली देते थे और धमकी देते थे, धमकी में क्या कहा कि मार देंगे, अच्छा तो तो थोड़ी देजवाज में बताया तो एक बाल बताओ, जो जिन लोगोंने भाइसकार किया है, आपको रहने सेने में क्या समझ्चा आरी हैं, आपको जैसे की दूद दिन जाने जाते हैं, वहां से मना कर दिया है, तो दिने के लिए, खेत में जाने के लिए वो बादा ड कि मिसे तो आणे की प्राइबा में जाने बताओ जिने अगाया लोगोंने इससाँ भाब निताने के लिया है, अब ताओ और वोुद दोड़ेत रकでも के लॉत honored के लिए कोई के लिए श्राओ, आपको दिने के okayईक वमाने चाहरा है? अब ताउ जी जान लो इस समा इस गाहों के लोग उन्हें बता जैना कि आज हमारा बेटा हो गया है हमारा भीमा गया है अगर वो लोग मनवादी है तो हमारा भीमा गया है उनका सविधानिक रूप से इलाज होगा और सब पर कर वही होगी कुछ अधिकारी आज ही सस्पेंड हो गया है कुछ ट्रास्पर हो गया है ठीक है तो न्याय होगा और किसी से डरने की जुरत नहीं है मैं यहीं हूं और यहीं रहूंगा जब तक आपको न्याय नहीं मिलेगा यहीं रहूंगा बेरे परिवार के लोग खिलाब जिनोंने जाहती किये अन्याय किया है जब तक उ में यहीं हूँ यह जो गाउं में कमेटी बनाई हुई है